मुल्तानी मिट्टी भारत में उपयोग होने वाला सबसे पुराना नुस्खा है, जिसे आज देश विदेश में भी यूज़ किया जाता है। इसका इस्तेमाल कई ब्यूटी ट्रीटमेंट के लिए किया जाता है। यह स्किन और बालों की समस्याओं के लिए एक जादुई दवा है। यह मूल रूप से एक मिट्टी है जो पानी के साथ मिलकर चिकनी मिट्टी की तरह बन जाती है। यह मुख्य रूप से आपकी त्वचा में चमक लाने में, त्वचा की अन्य समस्या जैसे कि पिंपल्स, मुहासे, जो आपके मार्क्स होते हैं वो टैनिंग आदि को दूर करने के लिए यूज़ की जाती है। इसका फेस पैक यूज़ करने से स्किन की ड्राइनेस, डलनेस और जो ऑयली स्किन होती है उसको भी ये हटाने का काम करता है। अब एक सवाल है कि ऑयली और ड्राई दोनों स्किन को कैसे हटा देगा? दरअसल इसको अलग-अलग चीज़ों में मिलाकर अलग-अलग तरीके से यूज़ किया जाता है, जिससे ये आपके चेहरे पर अलग-अलग तरीके से इफ़ेक्ट करती है। यह, यह न सिर्फ आपकी झुर्रियों को कम करने का काम करती है, बल्कि जो एजिंग आपके चेहरे पर झलकती है उसको भी कम करने का काम करती है। स्किन के साथ-साथ आपकी बॉडी को ये काफ़ी अच्छी तरीके से इफ़ेक्ट करती है। हालांकि आज के टाइम में कई ऐसे ब्यूटी ट्रीटमेंट हैं जिनमें स्किन पर मुल्तानी मिट्टी का use किया जाता है। इतना ही नहीं, बॉडी पर भी रिलैक्सिंग के लिए मुल्तानी मिट्टी का use किया जाता है। आइए बात करते हैं कि किस तरीके से मुल्तानी मिट्टी का use किया जाता है। सबसे पहले बात करेंगे कि सूजन करने, कम करने के लिए। तो जिन पार्ट्स पे आपके सूजन आ रही हो और आपको एडवाइस किया गया हो कि ठंडी चीज़ों का use किए करें, वहाँ पर आप मुल्तानी मिट्टी के लेप का use कर सकते हैं। इससे मुल्तानी मिट्टी से ठंडक आती है, सूजन कम होती है और त्वचा को रिलैक्स फील होता है। ब्लड सर्कुलेशन सुधारने का काम, यह शरीर में मेटाबॉलिज्म को बढ़ाकर ब्लड सर्कुलेशन को सुधार करता है। रक्त संचार बेहतर होने के साथ में यह जो डेड स्किन होती है उसको भी निकालने का काम करता है। पिगमेंटेशन यानी कि झाइयों को कम करने का काम, खराब वातावरण, खराब खाने पीने, सूरज की किरणों की वजह से कई बार आपको समस्या जाती है पिगमेंटेशन की। कई महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान भी पिगमेंटेशन की समस्या आ जाती है। उसके लिए आपने कई नुस्खे यूज़ किए होंगे, लेकिन अगर आप नारियल पानी और थोड़ा चीनी मिलाकर मुल्तानी मिट्टी का पेस्ट अपने Face par use करेंगे तो ये काफ़ी अच्छा काम करता है पिगमेंटेशन को हटाने का। एंटीसेप्टिक गुण, कहा जाता है कि मुल्तानी मिट्टी एक एंटीसेप्टिक की तरह भी काम करती है। यह घावों के कटने और छिलने पर अगर लगाया जाए तो उसमें काफ़ी अच्छा काम करती है, लेकिन ये एक्सपर्ट के तरीके से ही लगानी चाहिए। इसका एक पेस्ट बनाकर घाव पर लगाया जाता है, जिससे वह घाव काफ़ी जल्दी तरीके से ठीक हो जाता है। एलर्जी को ठीक करता है। अगर आपकी स्किन में कहीं भी कोई एलर्जी हो रही हो, छोटे-छोटे दाने हो, किसी तरीके का संक्रमण हो, तो मुल्तानी मिट्टी में गुलाब जल मिलाकर अगर आप उस इफेक्टेड एरिया में लगाएंगे तो आपकी एलर्जी को काफ़ी अच्छी तरीके से आराम मिलेगा। आज की ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.